Good afternoon everyone, welcome to Civil Services Study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 202 है UPPSC के लिए और प्रैक्टिस करने वाले हैं इसमें हम हिस्ट्री के प्रश्नों पर। इससे पहले जो टेस्ट था मॉर्निंग में वो वर्ल्ड ज्योग्राफी का था। देखिए इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 202 तक पहुँच सकते हैं। और इस टेस्ट सीरीज़ की आप पेड सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो जिसमें मिलेंगे आपको फुल टेस्ट प्रैक्टिस करने के लिए पीडीएफ विद कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के साथ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, कॉल या WhatsApp कर सकते हो आप। और जितने भी स्टूडेंट बीपीएससी वाले हैं वो इस टेस्ट सीरीज़ से ज़रूर प्रैक्टिस करते रहिएगा हर दिन। तो पहला प्रश्न है, इनमें से कौन सी चीज़ अशोक के शिलालेखों में नहीं पाई जाती? ब्राह्मी लिपि का प्रयोग, कर संबंधी विवरण, अंकों का प्रयोग, उपरोक्त सभी, मतलब ये तीनों के तीनों अशोक के शिलालेखों या अभिलेखों में पाए जाते हैं या पाई जाती हैं। अशोक के शिलालेखों में ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक और अरमाइक लिपि का प्रयोग है, कर संबंधी विवरण भी है, लेकिन अंकों का प्रयोग नहीं हुआ है। ठीक है, तो सी गलत है यहाँ पर। तो अशोक के शिलालेख तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं, इनमें जो है शून्य का प्रयोग नहीं मिलता, यानी अंकों का प्रयोग नहीं मिलता। आठवीं शताब्दी से भारत में शून्य के प्रयोग का जो है पक्का प्रमाण मिलता है। तो सी सही हो जाएगा इसका उत्तर। कुछ पूछना होता है ये नंबर है, इस पर कॉल या WhatsApp कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण करने वाला राजा नरसिंह देव किस वंश का था? प्रश्न पूछने के कई तरीके हो सकते हैं, एग्जामिनर का दिमाग कैसे प्रश्न पूछे वो। कोणार्क सूर्य मंदिर गंग वंश, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। तो कोणार्क का सूर्य मंदिर जिसको ब्लैक पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है, कलिंग के गंग वंश के राजा नरसिंह देव ने बनवाया और ये एक सूर्य मंदिर है। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। मथुरा के कला स्कूल में मूर्तियां बनाने के लिए किसका प्रयोग किया गया? मथुरा के कला स्कूल में मूर्तियां बनाने के लिए प्रयोग किया गया है लाल बलुआ पत्थर का। तो मथुरा के कला स्कूल की स्थापना पहली सदी में हुई और इसमें लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग है। गुप्त काल में हलदंड या हलविकर क्या था? हलदंड एक कर था। तो एक कर था हलदंड जो कि हल पर लगता था और शर्करा और नील बनाने वालों पर लगता था। ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा उल्लेखित नदी कौन सी है? ये प्रश्न तो कई बार आपने देखा होगा टेस्ट सीरीज में, सिंधु नदी है ये, इंडस। द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ पर हुई थी? देखिए चार बौद्ध संगीतियाँ हुई थी। पहली हुई थी राजगृह में, दूसरी हुई थी वैशाली में, तीसरी हुई थी पाटलिपुत्र में और चौथी हुई थी कश्मीर के कुंडमलन में। तो दूसरी पूछी है तो दूसरी हो गई वैशाली में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। पहली राजगृह, तीसरी हो गई पाटलिपुत्र, चौथी कश्मीर के कुंडमलन में।
नंबर सेवन पर आ जाइए, किसने चिकित्सा के क्षेत्र में काम किया? चिकित्सा के क्षेत्र में काम किया सुश्रुत ने। देखिए, सुश्रुत प्राचीन भारत के महान चिकित्सा शास्त्री और शल्य चिकित्सक थे। वे आयुर्वेद के महान ग्रंथ सुश्रुत संहिता के प्रणेता थे। इनको शल्य चिकित्सा का जनक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन क्षत्रियों के शाक्य वंश से था? गौतम बुद्ध। तो गौतम बुद्ध क्षत्रिय शाक्यवंशी राजा शुद्धोधन के पुत्र थे। ठीक है, इनके बचपन का नाम था Siddharth. Siddharth was the son of Shuddhodana. Question number eleven पर आ जाइए, पाल वंश का संस्थापक कौन था? पाल वंश पाल वंश का संस्थापक था गोपाल। तो बंगाल के पाल शासक का संस्थापक गोपाल था, जिसने 750 से 770 ईस्वी तक राज्य किया। राज ज़्यादा सही होगा, राज्य नहीं, राज किया। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए, बाघ की गुफाएँ किस काल की हैं? बाघ की गुफाएँ किस काल की हैं? बाघ की गुफाएँ हैं गुप्त काल की। तो बाघ की गुफाएँ जो हैं चित्रित गुफाएँ हैं, गुप्त काल की हैं ये, और मध्य प्रदेश के धार जिले में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए, कनिष्क के राज्यकाल में कौन सी बौद्ध संगीति हुई थी? जैसा कि बताया, चार प्रकार की बौद्ध संगीतियाँ हुई थी, चार बौद्ध संगीतियाँ हुई थी। पहली राजगृह में, दूसरी वैशाली में, तीसरी पाटलिपुत्र में और चौथी कश्मीर के कुंडबलन में। ठीक है, और चौथी वाली जो हुई थी वो कश्मीर के कुंडबलन में हुई थी। तो कनिष्क का हो गया चार। तो कनिष्क के राज्यकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई, यह बहत्तर ईस्वी में कश्मीर के कुंडबलन में हुई। इसके अध्यक्ष थे वसुमित्र। तो शासनकाल किसका? कनिष्क का। और अध्यक्षता किसने की? वसुमित्र ने। ये पूछा जाता है एग्जाम में। अवंती की शक्ति को किस वंश ने नष्ट किया? अवंती की शक्ति को नष्ट किया शिशुनाग वंश ने। तो अवंती जो है मगध के पास एक महाजनपद था जो बेहद शक्तिशाली था। इससे बचने के लिए अजात शत्रु ने किलेबंदी कराई थी और अवंती महाजनपद की शक्ति को शिशुनाग वंश के राजा ने नष्ट किया। नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए, हर पाँच वर्ष में हर्षवर्धन अपनी पूरी संपत्ति किस स्थान पर दान करता था? जो भी वो पाँच साल में कमाता था उसको दान कर देता था प्रयाग में। तो हर्ष एक महान सम्राट था, पूरा नाम है हर्षवर्धन, जिसने 606 से लेकर छह सौ सैंतालीस तक राज किया। राज्य नहीं किया, राज किया। वो हर पाँच वर्ष में अपनी संपत्ति प्रयाग में गरीबों को, भिक्षुओं को, साधुओं को और ब्राह्मणों को दान कर देता था। राज तरंगिणी का लेखक कौन है? यहाँ प्रश्न पूछा, लेकिन राज तरंगिणी में किस इतिहास का वर्णन मिलता है? देखिए, राज तरंगिणी कल्हण की रचना है और इसमें कश्मीर के इतिहास का वर्णन करती है ये। तो राज तरंगिणी की रचना महाकवि कल्हण ने की थी, इसमें कश्मीर के इतिहास का बेहद विस्तृत वर्णन है।
क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। गौतम बुद्ध को महापरिनिर्वाण कुशीनगर में प्राप्त हुआ, यह किस महाजनपद में था? प्रश्न पूछने के कई तरीके। मल्ल में, इसमें तीस प्रश्न ऐड किए हैं मैंने, तीस। तो देखिए गौतम बुद्ध जो है क्षत्रियों के शाक्य कुल से थे। उनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में। उनके पिताजी का नाम शुद्धोधन, माताजी का नाम था महामाया। उन्होंने सत्य की खोज के लिए घर त्याग दिया और ज्ञान प्राप्त करने के लिए उन्होंने बुद्ध धर्म की स्थापना की, हाँ, बौद्ध धर्म की स्थापना की और उन्होंने कुशीनगर में निर्वाण प्राप्त किया। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। तत्वम असि जो संस्कृत की एक उक्ति है कहाँ से ली गई है? तत्वम असि जो एक संस्कृत की उक्ति है वो छांदोग्य उपनिषद से ली गई है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। और जो सत्यमेव जयते हमारा वो मुंडक उपनिषद से लिया गया, कई बार एग्जाम में पूछते हैं उसको। तो तत्वम असि संस्कृत की एक उक्ति है, यह छांदोग्य उपनिषद से ली गई है। छांदोग्य उपनिषद सामदेव के ब्राह्मण छांदोग्य ब्राह्मण का एक अंग है। आचरण सूत्र किस धर्म से संबंधित है? आचरण सूत्र का संबंध है जैन धर्म से। तो आचरण सूत्र जैन धर्म के ग्रंथों आगम का भाग है जो महावीर स्वामी की शिक्षाओं पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर आ जाइए। किस भारतीय यवन शासक ने बौद्ध धर्म सर्वप्रथम अपनाया? कौन था वो? मिनांडर द्वितीय था, ऑप्शन नंबर डी। तो मिनांडर द्वितीय भारतीय यवन राजा था, उसने बौद्ध धर्म अपनाया और दक्षिण एशिया में विशाल साम्राज्य की स्थापना की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर आ जाइए। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के उत्तर पश्चिम भारत पर आधिपत्य के बारे में किस अभिलेख में लिखा है? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य यानी चंद्रगुप्त द्वितीय की बात हो रही है, जिसे देवनाम प्रियदर्शी के नाम से भी जाना जाता है, मेहरौली लोह स्तंभ शिलालेख में। तो मेहरौली लोह स्तंभ शिलालेख लोहे का स्तंभ है जिस पर एक हज़ार छः सौ सालों से जो है जंग नहीं लगा और ये दिल्ली में स्थित है, कुतुब मीनार परिसर में। अश्वपति कहाँ के राजा थे? अश्वपति राजा थे केकय के, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो राजा अश्वती अश्वपति केकय देश के राजा थे जो गांधार राज्य के पूर्व में था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर आ जाइए। कुषाण वंश की स्थापना किसने की थी? कुषाण वंश की स्थापना की थी कुजुल कडफिशस ने। तो भारत में कुषाण वंश की स्थापना कुजुल कडफिशस ने की थी और कुषाण चीन की यूची जाति से थे जो तुषारी लोग कहे जाते थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पर आ जाइए। कुषाण वंश का राजा कनिष्क किस धर्म का राजा था?
कुषाण वंश का राजा कनिष्क किस धर्म का था? महायान। तो कनिष्क जो है बौद्ध धर्म की महायान शाखा को मानता था। कनिष्क के ही काल में चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कश्मीर के कुंडबलन में हुआ था और इसकी अध्यक्षता की थी बुद्ध चरित और कनिष्क के दरबारी कवि अश्वघोष ने। याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पर आ जाइए। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? कुमार गुप्त प्रथम। तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना गुप्त सम्राट कुमार गुप्त प्रथम ने की थी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, ट्वेंटी सेवन पर आ जाइए। सत्ताईसवां प्रश्न है, महाभाष्य की रचना किसने की? महाभाष्य के हैं पतंजलि, अभिज्ञान शाकुंतलम के कालिदास हैं और अष्टाध्यायी के हैं पाणिनि। चरक ने लिखी है चरक संहिता और सुश्रुत ने लिखी है सुश्रुत संहिता। तो महाभाष्य की रचना पतंजलि ने की थी, जो पुष्यमित्र शुंग के गुरु और पुरोहित थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पर आ जाइए। अट्ठाईसवां प्रश्न है, धरणी कोटा किस प्राचीन वंश से संबंधित था? धरणी कोटा सातवाहन वंश। तो धरणी कोटा अमरावती के पास एक शहर है जो कभी सातवाहन वंश की राजधानी था और यह आंध्र प्रदेश में है। नंबर ट्वेंटी नाइन पर आ जाइए। गायत्री मंत्र ऋग्वेद के किस मंडल में है? पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे। गायत्री मंत्र ऋग्वेद के कौन से मंडल में है? तीसरे मंडल में। तो गायत्री मंत्र ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है। इसमें कुल बासठ सूक्त हैं जो इंद्रदेव और अग्निदेव को समर्पित हैं। इसकी रचना किसने की? महर्षि विश्वामित्र ने। तीसवा प्रश्न, अंतिम प्रश्न है ये, गढ़वाल वंश की रानी कुमार देवी ने धर्मचक्र जिन विहार कहाँ कराया? कहाँ कराया था इसने? बोध गया, राजगृह, कुशीनगर या सारनाथ? सारनाथ में कराया था। और सारनाथ कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। तो डी है इसका आंसर। तो वाराणसी के मंदिरों में बारहवीं सदी में धर्मचक्र जिन विहार का जिक्र है, जिसे गढ़वाल वंश की रानी कुमार देवी ने आयोजित कराया था और कुमार देवी कन्नौज के राजा गोविंद चंद्र की पत्नी थी। तो तीस प्रश्न थे हिस्ट्री के, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद। देखिए, जितने भी यूट्यूब पर डेली टेस्ट अपलोड होते हैं उनको इग्नोर ना करें, कम से कम दो बार इनका रिवीजन हो जाना चाहिए एग्जाम से पहले। बारह जून का एग्जाम है UPPSC की प्रारंभिक परीक्षा का। और जितने भी स्टूडेंट ने पेड सीरीज़ परचेज़ की है फुल टेस्ट वाली, तो उनको भी ये डेली के टेस्ट डेली फॉलो करने हैं, इनको इग्नोर नहीं करना है, ठीक है।